हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Amit Talda, आपका फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड। स्वागत है आपका FMSM MCQ SERIES में पास्ट पेपर, ठीक है। और ये सर हमारा लास्ट पार्ट है FMSM के MCQ SERIES का, ये लास्ट पार्ट है जिसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, चैप्टर 15 एंड 16 के पास्ट पेपर MCQ, ठीक है। I hope आपने अभी तक सारे, अ, पार्ट्स देखे हैं, ठीक है। आप स्टार्टिंग से लेके एंड तक प्रॉपर सारे वीडियोस देख रहे हो, ठीक है। और do give me a feedback कि आपको कैसा लगा, ओवरऑल आपने कितने पार्ट्स देखे और, अ, समझा नहीं समझा, कितना हेल्प हुआ, जो भी है एक फीडबैक ज़रूर देना, ठीक है, ताकि मैं आगे के लिए उसको यूज़ कर पाऊँ, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें। वीडियो लाइक कर देना फटाफट, वीडियो लाइक कर देना फटाफट। तो इस पार्ट में भी कुछ क्वेश्चंस आउट ऑफ सिलेबस आए हैं, तो मैं आपको वो क्लियरली अलग से मार्क करके दूंगा कि देखो यार ये सब मॉड्यूल के भी बाहर है, कुछ कुछ प्रॉपरली ड्राफ्टेड नहीं है या कुछ कुछ में कंफ्यूजन्स हैं, वो सब मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। कुछ ही क्वेश्चंस हैं, बहुत ज़्यादा इस टाइप के क्वेश्चंस नहीं आते हैं, ठीक है। मोर और लेस 70-80% जो क्वेश्चंस है बहुत ही ईजी है, एक ही फ्लो में आपको समझ में आ जाएंगे। कुछ कुछ ही हैं जो बहुत ही अंदर अंदर से आ गए हैं, आपने पढ़े ही नहीं होंगे या आपको पता ही नहीं होगा, तो है उस टाइप के भी क्वेश्चंस थोड़े से हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें। जगह जगह पे थोड़ा बहुत आपको जो मुझे याद दिलाना होगा मैं मॉड्यूल खोल के वहीं कहीं आपको याद दिला दूंगा, ठीक है। तो आपका साथ साथ में रिवीजन भी हो जाएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें, let's start. आ जाइए question number 1, which S is not part of McKinsey seven S framework, ठीक है। मैकिंजी सेवन एस फ्रेमवर्क आपने पढ़ा हुआ है, उसमें 3 हार्ड एस होते हैं और 4 सॉफ्ट एस होते हैं, ठीक है। हार्ड एस क्या है 3, I think structure, strategy, system, structure, strategy, system. और सॉफ्ट एस क्या होते हैं, skills, style, shared value and staff, ठीक है। ये 4 सॉफ्ट स्किल होते हैं, सॉफ्ट एस होते हैं इन सेवन एस मैकिंजी फ्रेमवर्क, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है, which S is not a part of McKinsey framework, बोलो कौन सा एस नहीं है। पहला है शेयर्ड वैल्यू, यस ये है, सिस्टम है, स्टाफ भी है, सिनर्जी, ये ऐसा कुछ है नहीं। सातों के सातों मैंने आपको बता दिए। सिनर्जी नाम का कोई भी एस सेवन एस फ्रेमवर्क में नहीं है। आगे बढ़ते हैं, which of these are characteristics of matrix structure, बोलो ये थोड़ा सोचने वाला है, ठीक है। मैट्रिक्स स्ट्रक्चर, आपने टाइप्स ऑफ स्ट्रक्चर पढ़े ही होंगे, बरोबर, mat-, uh, functional, divisional, matrix, open, बरोबर, वो सब आपने पढ़ा हुआ है। अम, मतलब फ्री फॉर्म वाला जो है ओपन सिस्टम जिसको कहते हैं, ठीक है। तो आपने पढ़े होंगे। तो मैट्रिक्स स्ट्रक्चर में आपको एटलीस्ट इतना याद होना चाहिए कि मैट्रिक्स स्ट्रक्चर जो है वो डिसेंट्रलाइज्ड है, सेंट्रलाइज कंट्रोल नहीं है। फंक्शनल वाला क्या होता है, सेंट्रलाइज्ड होता है, और मैट्रिक्स स्ट्रक्चर क्या होता है, डिसेंट्रलाइज्ड, ठीक है। तो दो ऑप्शन तो पहले एलिमिनेट हो जाने चाहिए कि यार ए और डी में से ही होगा। अब जब आप डिसेंट्रलाइज कर लेते हो आए ख्याल में, तो कोऑर्डिनेशन की ज्यादा जरूरत पड़ती है कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। कंट्रोल सबसे अच्छा मतलब डायरेक्ट और इजी किसमें होता है, सेंट्रलाइज में। डिसेंट्रलाइज में कंट्रोल करना एक्चुअली मुश्किल होता है, वो उसके डिसएडवांटेज में आता है, आए ख्याल में। तो डिसेंट्रलाइज में ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, ज्यादा रेलेवेंट क्या हो जाता है, कोऑर्डिनेशन। आपको कोऑर्डिनेट करना पड़ता है, ठीक है। तो इसका आंसर एक्चुअली क्या है, डिसेंट्रलाइजेशन एंड कोऑर्डिनेशन, ठीक है, डिसेंट्रलाइजेशन एंड कोऑर्डिनेशन। तो हल्का टफ है ये, आगे बढ़ते हैं। ये भी एक टाइप का केस स्टडी कह सकते हो या I don't know कहां से क्या पूछ लिया इन्होंने, पर ठीक है। बोलो क्या है, which of the following market structures would be commonly identified with FMCG products, fast moving consumer goods, Hindustan Unilever, ठीक है, इवन पतंजलि वो भी एफएमसीजी में ही है अभी पूरा, ठीक है। तो इन फील्ड में कौन सा मार्केट स्ट्रक्चर ज्यादा कॉमन है, ठीक है। तो एफएमसीजी में आपको पता ही होगा कि बहुत ज्यादा प्लेयर्स हैं, ठीक है, मतलब बायर्स सेलर्स ज्यादा हैं, तो मोनोपोली तो नहीं है, ठीक है, मोनोपोली नहीं है, परफेक्ट कंपटीशन भी नहीं है। परफेक्ट कंपटीशन अगर आपने पढ़ा होगा इकोनॉमिक्स में तो आपको पता होगा, परफेक्ट कंपटीशन होता ही नहीं है रियल लाइफ में, ठीक है, पूरे रियल लाइफ में ही नहीं होता। और ओलिगोपोली भी नहीं है, oligopoly I think beverage sector में होता है, आपने सुना ही होगा, ठीक है, बेवरेज कोल्ड ड्रिंक सेक्टर में ओलिगोपोली होता है। तो एक ही क्लियर ऑप्शन है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन। अब इसमें फीचर्स क्या होते हैं कि बायर सेलर्स ज्यादा होते ही हैं, पर आप थोड़ा एक मोनोपोलिस्टिक एलिमेंट बनाने की कोशिश करते हो थ्रू डिफरेंशिएशन। और एफएमसीजी में यही होता है, आप देखते ही हो ना कितने वेरिएंट्स होते हैं प्रोडक्ट्स के, फीचर्स पे लड़ते हैं वो, प्रोडक्ट सिमिलर हैं पर एग्जैक्टली आइडेंटिकल नहीं है, आइडेंटिकल प्रोडक्ट्स नहीं है, ठीक है। परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है, आइडेंटिकल प्रोडक्ट्स होते हैं, और एफएमसीजी में आइडेंटिकल प्रोडक्ट्स नहीं होते। हल्का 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 वो डिफरेंशिएट करते हैं और वहीं से मोनोपोलिस्टिक एलिमेंट क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो ये मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में आता है। फिर एक और केस स्टडी टाइप क्वेश्चन है, दो तीन क्वेश्चन अभी तक आ चुके हैं केस स्टडी बेस्ड, मैं ऑलरेडी पिछले पार्ट में बता चुका हूँ। बहुत ज़्यादा नहीं आता, आप सोचोगे कि सर 40 में से सीधे 10 आ गए तो इतना नहीं आता, 2-3 आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। उस पर मैं सोच रहा हूँ कि मैं क्या कर सकता हूँ, how can I help to all my followers on YouTube. तो मैं सोच रहा हूँ, सोच विचार चल रहा है, काम चल रहा है, जब कुछ बन जाएगा तो मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। पर आप अपने तरफ से <laughs> काम करना चालू रखो, ठीक है, पूरा मेरे ऊपर डिपेंड मत रहो। चलिए, क्योंकि मैं कितना आपके लिए करूंगा डिपेंड करता है आप रिस्पॉन्स कैसा देते हो। रिस्पॉन्स अच्छा मिलेगा तो मैं टाइम निकालूंगा, तो मैं बियॉन्ड जाके कुछ करूंगा। रिस्पॉन्स आप ठंडा दोगे तो मैं भी काम से काम रखूंगा, ठीक है। तो ये होता ही है, कितना भी आप अच्छे हो फर्क पड़ जाता है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। The existence of price war, ठीक है, price war in airline industry in India indicates that, ठीक है। अब एयरलाइन इंडस्ट्री का खास कुछ लेना देना है ही नहीं। प्राइस वॉर क्यों होता है अगर आपको ये समझ में आ जाए तो आपको वैसे भी आंसर आ जाएगा, ठीक है। पहला है customers are relatively weak because of the high switching cost created by frequent flyer programs, industry is moving towards differentiation of service, indust-, uh, competitive rivalry in the industry is severe, economic segment of external environment has shifted but the airline strategies have not changed, ठीक है, ऐसा कुछ है नहीं। तो प्राइस वॉर किस वजह से होता है? प्राइस वॉर का सबसे मेन रीजन क्या होता है? Rivalry, competitive rivalry in the industry is severe, कि अगर आपकी इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा कंपटीशन है तो उसमें प्राइस वॉर होना ही होना है, ठीक है। और आप ये अब हर सेक्टर में देख सकते हो, जहां भी बहुत ज्यादा टफ कॉम्पिटिशन हैं, बहुत ज्यादा प्लेयर्स हैं और प्रोडक्ट सर्विस में बहुत ज़्यादा डिफरेंशिएशन नहीं है, तो वहाँ बहुत ज़्यादा प्राइस वॉर होता ही है, ठीक है। तो ये थोड़ा कंसेप्ट बेस्ड भी है। यस, इसमें एयरलाइन इंडस्ट्री और उसका भी थोड़ा है रोल, बट कंसेप्ट बेस पे भी सॉल्व किया जा सकता है। चलिए सर बढ़ते हैं आगे। What can be defined as the art and science of formulating, implementing and evaluating, formulating, implementing and evaluating cross-functional decisions that enable an organization to achieve its objective. तो ये काफी आसान है। क्या-क्या है क्वेश्चन, uh, ऑप्शंस क्या है? Strategy formulation, strategy evaluation, strategy implementation and strategic management, ठीक है। हल्का कंफ्यूजन आपको हो सकता है between strategy formulation and strategy, strategic management, ठीक है, दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन स्कोप आप देखो, स्कोप देखो, science and art of formulating, implementing, ठीक है, इंप्लीमेंटिंग भी है, इवैल्यूएटिंग भी है, ये तो पूरा ही हो गया ना, मतलब ये पूरा स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट आएगा, आए ख्याल में, उसमें तीनों आ गए, फॉर्मुलेटिंग, इंप्लीमेंटिंग, इवैल्यूएटिंग, तो वो तीनों में से मतलब ए बी सी तो आ ही नहीं सकता ना, कलेक्टिव आएगा। कलेक्टिव और टोटल कंसेप्ट को क्या कहते हैं अपन? Strategic management.
आगे बढ़ते हैं। फिर एक ये एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन है, a sudden increase in critical resources. अगर आपके कुछ क्रिटिकल रिसोर्सेज हैं जिसके वजह से आपका बिजनेस बंद हो सकता है, रुक सकता है, ठीक है, इतना बड़ा मतलब क्रिटिकल है वो, उसमें अगर सडन इंक्रीज हो गया कि मतलब आपकी डिपेंडेंसी बढ़ गई है, नंबर ऑफ क्रिटिकल रिसोर्सेज बढ़ते जा रहे हैं, जितने ज्यादा क्रिटिकल रिसोर्सेज हैं उतना रिस्की आपका बिजनेस हो सकता है, which may invite an immediate reassessment of organization strategy is an example of. आई ख्याल में तो ये एक एग्जाम्पल है, मॉड्यूल में भी दिया है, मेरे बुक में भी दिया हुआ है। बोलो कि अगर सडन इंक्रीज है क्रिटिकल रिसोर्सेज में जिससे आपको इमीडिएट रीअसेसमेंट करना पड़ेगा, तो ये एग्जाम्पल है स्पेशल अलर्ट कंट्रोल। ठीक है, ये इमीडिएट इंक्रीज एक क्या है, अलर्ट है, ये एक अलर्ट की तरह काम करता है और आपको स्पेशल अलर्ट कंट्रोल करना पड़ेगा क्योंकि सडन इंक्रीज है, अनप्रेडिक्टेबल है। ठीक है, सर्विलियंस देखो अलग ही होता है, सर्विलियंस में आप सिर्फ देखते रहते हो, कुछ गलत हुआ नहीं होता है, आप सिर्फ देखते रहते हो कि गलत हो तो नहीं रहा। ठीक है, सर्विलियंस सिर्फ आप मॉनिटर करते हो। इंप्लीमेंटेशन कंट्रोल तो देखो अलग ही है, यहाँ पे उसका कोई लेना देना नहीं है। और एक आपको कंफ्यूजन हो सकता है स्ट्रैटेजिक लीप कंट्रोल, इसमें थोड़ा अलग है, इस पे भी एक क्वेश्चन आया है, अब भी चलो पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन 20 पे आ जाओ तो आपको फर्क समझ में आ जाएगा और याद रखने में थोड़ी आसानी होगी। क्वेश्चन 20 पे आ जाओ। Question 20, which strategic control technique, ठीक है, पूरा टॉपिक क्या है, strategic control technique enables the organization operating in relatively unstable and turbulent environment। ठीक है, ये उसका पंचवर्ड है। अगर आप टर्बुलेंट एंड अनस्टेबल एनवायरनमेंट में हो, in defining new strategic requirements and to cope with the environmental realities, ठीक है, तो कौन सी कंट्रोल टेक्निक यूज होगी, तब आता है आपका लीप कंट्रोल। तो लीप कंट्रोल का स्पेशल पंचवर्ड क्या है, अनस्टेबल और टर्बुलेंट एनवायरनमेंट में अगर आप हो तो ऐसे एनवायरनमेंट से जूझने के लिए आपको लीप कंट्रोल की स्ट्रैटेजी लगेगी। ठीक है, और अगर मैं अनस्टेबल को स्टेबल एनवायरनमेंट लिख दूँ तब आता है मोमेंटम कंट्रोल। आ रहा है समझ में, ध्यान दे रहे हो? अगर अनस्टेबल एंड टर्बुलेंट एनवायरनमेंट रहा तो तब क्या आता है, लीप कंट्रोल, और अगर स्टेबल एनवायरनमेंट में आप हो तब आता है मोमेंटम कंट्रोल। ठीक है, लिख लो, मैं मॉड्यूल में दिखाई देता हूं, रुक जाओ, आसान हो जाएगा आपके लिए। ठीक है, पूरा ध्यान दो, ठीक है, कुछ भी आ सकता है इसमें, ध्यान दो। तो ये लिखा हुआ है, देखो आपके स्ट्रैटेजिक कंट्रोल टेक्निक्स हैं। ठीक है, क्या क्या है, पहला प्रीमाइस कंट्रोल, प्रीमाइस का मतलब क्या होता है, अजम्पशंस। फिर है आपका स्ट्रैटेजिक मोमेंटम कंट्रोल, फिर आता है स्ट्रैटेजिक लीप कंट्रोल, फिर आता है इंप्लीमेंटेशन कंट्रोल, सर्विलियंस और स्पेशल अलर्ट कंट्रोल, ठीक है। सब में पंच वर्ड्स ध्यान दो। लीप कंट्रोल में देखो ये वाला क्वेश्चन आ चुका है, sudden increase in critical resources में invite an immediate reassessment of the organisation strategy, clear clear line है, ठीक है। तो आपको मेजर एनवायरमेंटल इवेंट्स का के वजह से लीप कन-, अ, अ, अलर्ट कंट्रोल करना पड़ता है। फिर आता है देखो लीप कंट्रोल, ठीक है। लीप कंट्रोल में देखो लिखा हुआ है relatively unstable and turbulent environment, ये उसका पंच वर्ड है। और फिर आता है मोमेंटम कंट्रोल, तो उसमें आता है techniques are suitable for organisation working in relatively stable environment, clear है। तो ये उसका पंच वर्ड है। तो ये सब नोट कर लो, ये सब नोट कर लो, जो भी बुक से आप पढ़ रहे हो, जहाँ से पढ़ रहे हो, एक बार चेक कर लो, नहीं होगा लिख लो, क्लियर है। और अजम्पशंस वाला जो है वो आएगा प्रीमाइस कंट्रोल। फिर सर्विलियंस में देखो रहता है कि आप नॉन फोकस कंट्रोल कर रहे हो, मतलब कुछ हुआ ही नहीं है, सर्विलियंस इन जनरल ही किया जाता है, ठीक है, to monitor a broad range of events inside and outside the organisation, ठीक है। मॉनिटरिंग वर्ड इसमें आएगा या नॉन फोकस कंट्रोल इसमें पंच वर्ड आएगा, ठीक है। तो I hope आपने नोट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं, क्लियर है। चलिए वापस आ जाओ, question number 7, question number 7, strategic change that most of the companies pursue are the following except, कौन सा स्ट्रैटेजिक चेंज नहीं है, ठीक है। तो स्ट्रैटेजिक चेंज में आपने पढ़ा है R R I, R R I, restructuring, restructuring, sorry, हाँ, रीस्ट्रक्चरिंग, री इंजीनियरिंग एंड इनोवेशन, ठीक है। ऐसे तीन टाइप के स्ट्रैटेजिक चेंज आप पढ़ते हो, ठीक है। तो कौन सा स्ट्रैटेजिक चेंज नहीं है? लिक्विडेशन, ठीक है। लिक्विडेशन नाम का कोई स्ट्रैटेजिक चेंज नहीं है। या तो री इंजीनियरिंग है जिसको आप बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग भी आगे चल के पढ़ते हो, रीस्ट्रक्चरिंग, ठीक है, रीस्ट्रक्चर आप करते हो बिजनेस को, या आप इनोवेशन लाते हो। ये तीन टाइप से आप स्ट्रैटेजिक चेंज कर सकते हो। लिक्विडेशन से तो सीधे बिजनेस ही बंद हो जाता है <laughs> वो चेंज नहीं है, वो तो सीधे आप बिजनेस ही बंद कर रहे हो, ठीक है। तो that is not a strategic change. आगे बढ़ते हैं, फिर है if misinformation and lack of information creates barrier, ठीक है, बैरियर वाले पॉइंट में आप पढ़ते हो कि अगर बैरियर जो है, जो प्रॉब्लम है वो किसकी वजह से है, मिस इन्फॉर्मेशन या lack of information create barrier in managing the change, it can be managed by, बोलो मिस इन्फॉर्मेशन से आप कैसे लड़ सकते हो, एजुकेशन एंड कम्युनिकेशन, ठीक है, lack of information education, misinformation communication.
प्रॉपर मैच होता है वो, ठीक है। तो एजुकेशन एंड कम्युनिकेशन से आप ये चीजों से लड़ सकते हो। आगे बढ़ते हैं, फिर है important benefits of McKinsey 7S framework model is और आर एज फॉलोज। पहला है it is a diagnostic tool for understanding the organisation which are non effective, ठीक है। अगर आप नॉन इफेक्टिव हो तो आप इसके थ्रू डायग्नोस कर सकते हो कि क्यों आप नॉन इफेक्टिव हो और आपको कहां काम करना है। It helps to guide organisational change. Change में आपको जब भी आप ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर या कोई चीज चेंज कर रहे हो तो उसमें आपको गाइड करेगी कि कैसे करना है और कहां कहां क्या क्या चेंजेस करने पड़ेंगे to support the change. It combines rational and hard elements with emotional and soft elements, ये भी सही है। तो आंसर आपका क्लियर है, ऑल ऑफ अबव, सारे के सारे बेनिफिट्स हैं सेवन एस फ्रेमवर्क के। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। ये भी एक बहुत अच्छा, अ, टॉपिक है, इसमें I think दो बार क्वेश्चन आ चुका है और आने के चांस काफ़ी कम है, बट स्टिल पूरे जो पॉइंट्स हैं वो आपको पता होने चाहिए क्योंकि काफ़ी बच्चों ने नहीं पढ़ा ये, मैं इसलिए मैं सोच रहा हूँ बता ही देता हूँ मॉड्यूल में कहाँ पे है, ठीक है। तो ये वो टॉपिक है, ध्यान दो, जो वही स्ट्रैटेजिक चेंज है ना, तो उसमें ही आता है, उसमें ही आता है restructuring and downsizing becomes necessary due to. तो ये सारे पॉइंट्स हैं, तो इसमें से कुछ भी घुमा के पूछ सकते हैं। ऑल ऑफ अबव का भी आंसर आ सकता है या कौन सा नहीं है, भलते कोई तो एक ऑप्शन डाल देंगे, तो घुमा फिरा के कुछ भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि कब कब रीस्ट्रक्चरिंग या डाउन साइजिंग जरूरी हो जाता है, ठीक है। अब डाउन साइजिंग थोड़ा आसान है, जैसे ये दिया है रिडक्शन इन डिमांड, डिमांड ही कम हो गई तो आपको डाउन साइज करना पड़ेगा। एक्सेस प्रोडक्शन कैपेसिटी आपके पास, तो डाउन साइज करना पड़ेगा, ठीक है। फिर है हाई कॉस्ट से आपके ब्यूरोक्रेटिक यानी एडमिनिस्ट्रेशन एंड ऑपरेटिंग कॉस्ट बहुत ज्यादा है, तो भी डाउन सोर्स करना पड़ सकता है। फिर है बाकी, फिर आप रीस्ट्रक्चरिंग के लिए सोच सकते हो कि अगर न्यू टेक्नोलॉजी आ गई है तो आपको रीस्ट्रक्चर करना पड़ेगा बिजनेस। फिर अगर आपको कॉम्पिटेटिव एडवांटेज चाहिए तो आपको रीस्ट्रक्चरिंग करनी पड़ेगी। अनफोर्सिन चेंज हुआ है बिजनेस एनवायरनमेंट में तो उसको टैकल करने के लिए आपको रीस्ट्रक्चरिंग करनी पड़ सकती है एनवायरनमेंट से मैच करने के लिए। तो कुछ रीस्ट्रक्चरिंग के हैं, कुछ डाउन साइजिंग के हैं, ठीक है। ऐसे टोटल ये छह पॉइंट्स हैं, ठीक है, नोट कर लो। ये पेज नंबर 581 है, 581 ऑफ आईसीएसआई मटेरियल, ठीक है। तो आप ये पढ़ लेना अच्छे से एक बार, काफी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन इसमें से आ रहे हैं। आ जाओ, और I think ये रिपीट हुआ है एक बार, ठीक है, रिपीट भी हुआ है, बताता हूं मैं।
तो काफ़ी बच्चे कुछ एक दो कमेंट में पूछ रहे थे सर रिपीट होता है क्या? अरे भाई मैं हर वीडियो में बता ही रहा हूँ रिपीट हो रहा है नहीं हो रहा है, तो आप खुद जज कर सकते हो भाई। हर चीज़ कमेंट में बंद कर दो पूछना, बड़े हो गए हो अभी तुम, ठीक है। बोलो, restructuring and downsizing becomes necessary due to the following factors except, ठीक है, स्ट्रक्चर समझ गए, एक्सेप्ट मतलब ऑड मैन आउट आपको हटाना है कि कौन सा पॉइंट नहीं है, कब कब डाउनसाइजिंग ये सब करने की जरूरत नहीं होती है। पहला है unforeseen changes in business environment, new technological development, increase in demand. देखो वर्ड्स बदल दिए, मैंने बताया ना आपको कुछ ना कुछ वो बदलेंगे। इंक्रीज इन डिमांड, अरे भाई डिमांड बढ़ रही है तो मैं डाउन साइज क्यों करूँगा, समझ में आ रहा है? तो ये वो नहीं है, कब करना पड़ता है, डिक्रीज में, तो इन्होंने डिक्रीज को बदल के इंक्रीज कर दिया है। और फिर है एक्सेस प्रोडक्शन कैपेसिटी, ठीक है, तो तीन तो थे ही, एक ही नहीं था, वो है इंक्रीज इन डिमांड, क्योंकि क्या पॉइंट था, डिक्रीज इन डिमांड। एक और देखो ये शायद रिपीट हुआ है, यस रिपीट हुआ है, क्वेश्चन नंबर 22। देखो पहला आया है दिसंबर 2020 में, अब आ जाओ क्वेश्चन 22, अब आया है दिसंबर 2021 में, ठीक है, एक साल बाद रिपीट हुआ है, सेम क्वेश्चन है, ऑप्शन थोड़े बदले हैं obviously, as it is repeat नहीं हुआ है। Restructuring and downsizing becomes necessary due to, positive question है, कौन कौन से पॉइंट्स हैं ये आपसे पूछा है। पिछला जो क्वेश्चन था वो क्या था, एक्सेप्ट का था, स्ट्रक्चर अलग है। तो new technological development, reduction in demand सही पॉइंट दिया है, इंप्रूवमेंट इन कॉम्पिटिटिव एडवांटेज, तो आंसर क्या आएगा, ऑल ऑफ अबव। तो आंसर क्या आएगा, ऑल ऑफ अबव। क्लियर है? तो सेम टॉपिक पे सेम लिस्ट पे दो बार क्वेश्चन आ चुका है, थोड़ा अलग ढंग से पूछा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन बदल के अभी भी एक और बार आ सकता है, तो आप पूरे छह पॉइंट्स बस याद कर लो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 11 आ जाओ फटाफट। In dash structure, the activities are grouped according to the types of product manufactured or different market territory. बस इतने से ही आपका आंसर आ जाना चाहिए अगर आपने पढ़ा है तो। या तो आप प्रोडक्ट्स के हिसाब से कैटेगराइज करते हो या टेरिटरीज यानी ज्योग्राफिकल, अ, ज्योग्राफी के हिसाब से आप करते हो। तो ये कौन से स्ट्रक्चर में होता है, डिविजनल, ठीक है। पढ़ा होगा तो सर दो सेकंड में क्लिक हो जाएगा कि बहुत डिटेल में उस स्ट्रक्चर की थ्योरी में दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, फिर है large organisations create which assume the role of a separate company, बरोबर, ये भी क्लिक होना चाहिए आपको।
कि आप क्या क्रिएट करते हो, which assumes the role of a separate company and create their own strategy. Own strategy, punch word क्या है? Own strategies and plans in order to achieve their corporate goals and contribution to the overall organization. तो ये हम पढ़ चुके हैं, पिछले पार्ट में भी मैंने आपको बताया था। एसबीयू, हम क्या बनाते हैं? एसबीयू, और उसका एक अलग रोल बनाते हैं एज if कि वो एक अलग कंपनी है और उसके लिए सेपरेट स्ट्रेटजी और प्लान बनाते हैं, ठीक है। तो वो क्या बनाते हैं अपन? एसबीयू, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Thirteen, the framework within which, ठीक है, framework within which managerial and operating task का perform is called as structure, मतलब ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, ठीक है। दायरा अपन डिसाइड करते हैं जिसके तहत हम सारे काम करेंगे या इस काम को बांटेंगे, तो वो होता है ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, फ्रेमवर्क, ठीक है। इसका पंच वर्ड क्या है? फ्रेमवर्क। आगे बढ़ते हैं। फिर है question 14, an efficient control systems helps to, बोलो एफिशिएंट कंट्रोल सिस्टम का के लिए हेल्प करेगा? Accomplish objectives, boost the employee morale, जज एक्यूरेसी ऑफ the standards. तो सही है, तीनों के तीनों सही है, बरोबर। ऑब्जेक्टिव भी हासिल होंगे कंट्रोल से, एम्प्लॉय मोराल भी बढ़ेगा क्योंकि वो टारगेट उनको मिलेगा तो वो मोटिवेटेड होंगे कि हमको ये अचीव करना है। टारगेट ही नहीं दोगे तो वो हाई मोराल उनका होगा ही नहीं, उनको पता ही नहीं कि उनसे क्या एक्सपेक्टेड है, तो वो काम कैसे करेंगे, ठीक है। तो कंट्रोल सिस्टम के तीनों के तीनों फायदे हैं। आगे बढ़ते हैं। According to McKinsey 7S framework, change in strategy, change in strategy is implemented through change in, ये आता है सिस्टम्स, बराबर। जो आपके पूरे सिस्टम्स हैं जिसमें सॉफ्टवेयर्स भी आते हैं, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर, पूरा जो स्ट्रक्चर होता है, सिस्टम्स होते हैं, आपके प्रोसीजर्स होते हैं, वो सब आते हैं। तो अगर आपको जब भी चेंज करना है स्ट्रैटेजी, तो आपको वो इंप्लीमेंट कैसे करना पड़ेगा? पूरे सिस्टम्स को बदलना पड़ेगा, पूरे सिस्टम्स को स्ट्रैटेजी के डायरेक्शन में उसको बदलना पड़ेगा, ठीक है। तो सिस्टम्स के थ्रू वो ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट होती है, ठीक है। बाकी का देखो कुछ खास लेना देना है भी नहीं। स्टाइल, शेयर्ड वैल्यूज, स्किल्स, हल्का फुल्का है कनेक्शंस, पर इंप्लीमेंटेड वर्ड आपका इंपॉर्टेंट है। इंप्लीमेंट कैसे होगा? सिस्टम से। आगे बढ़ते हैं, ये भी काफी इजी है। The difference between strategy formulation and strategy implementation is that, ठीक है, आपने एक टेबल डिस्टिंग्विश का पढ़ा होगा, उसी पे क्वेश्चन है कि strategy is developed by top management and implemented by managers, यानी ऑल लेवल्स पे आता है वो। Strategy is created by few, implemented by all, ये भी सही है। Strategy is customer centric and implementation is operation centric, ये भी एकदम सही है। तो आपका आंसर क्या आएगा? ऑल। तीनों के तीनों डिफरेंसेस हैं, तीनों के तीनों डिफरेंसेस हैं।
ऑल ऑफ अबव। आगे बढ़ते हैं, question number 17, which of the following is most suitably supplies, या एक्चुअली अप्लाइज होगा वो, applies to the matrix structure. बोलो मैट्रिक्स स्ट्रक्चर में क्या अप्लाई होता है? अब ये I think ये वाला है जो एक मैं कहा था ना कंफ्यूजिंग है कोई, ये वाला I think confusing है, ठीक है। क्या है देखो कि मैट्रिक्स स्ट्रक्चर में कौन सा सूटेबल है। पहला है it encourages empowerment which results in high morale and motivation, adding to quality decisions and implementations. It incurs extra cost since each division has its own set of functional department. It seeks to introduce specialist functional managers into organization. It allows the owner to control all the aspects of business. ठीक है, ये काफी कंफ्यूजिंग है मेरे हिसाब से, क्योंकि बहुत ही मतलब ये सारी चीजें आपके मॉड्यूल में दी नहीं है। मैट्रिक्स स्ट्रक्चर के फीचर्स में ये सब आपको ज्यादा डिटेल में कुछ भी दिया ही नहीं है। तो ये चार में से एक पिक करना एज अ स्टूडेंट मैं कह रहा हूँ बहुत मुश्किल है, इवन एज अ टीचर भी मुश्किल है ऑनेस्टली, बट कोई मानेगा नहीं, ठीक है। तो लगेगा कि चारों ही हैं क्योंकि सब थोड़ा सा कनेक्टेड है। तो इसका आंसर एक्चुअली क्या है, ए। ए इसका आंसर है कि it encourages empowerment which results in high morale and motivation, adding to the quality decisions and implementation. तो ये सबसे बेटर ऑप्शन है, बाकी भी हल्के से कनेक्टेड ही हैं, बाकी भी हल्के से कनेक्टेड ही हैं, बट ए आंसर है, ठीक है। एक दो क्वेश्चन ऐसे भी मिलेंगे जिसमें ये करना बहुत मुश्किल है, ठीक है, और आपके गलत होने के चांसेस ज़्यादा हैं। और मैं इसी टाइप के क्वेश्चंस कहता हूं कि आप स्किप करो जिसमें आप बहुत ही कंफ्यूज हो, चारों ऑप्शन सही लग रहे हैं या तीन ऑप्शन सही लग रहे हैं, तो उसमें आप तुक्का मत मारो। दो में से एक में आप कंफ्यूज हो, वहां आप लीप ऑफ फेथ लेके कोई तो एक टिक कर सकते हो, पर दो से ज्यादा में आपको कंफ्यूजन हो रहा है, तीनों या चारों सही लग रहे हैं, तो फिर आपके सही होने का चांस, प्रोबेबिलिटी बहुत कम है, तो वो स्किप करना बेटर रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये भी काफी आसान है, बेसिक क्वेश्चन है। Which model is based on the premise that organization is an open system? मैंने बता दिया आपको पंचवर्ड, open system, and the basic task of manager is to facilitate the change in the organization. तो ओपन सिस्टम वाला क्या है, free form of structure, free from organization structure इसमें आता है, ठीक है, ओपन सिस्टम की तरह जो काम करता है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। Question 19, which of the following is not a correct element of strategic leadership? It deals with vision, keeping the mission in sight, and with effectiveness and results. It emphasizes on transformational aspects, which leads to emergence of leaders in the organization. It inspires and motivates people to work together with a common vision and purpose. ये भी है। Strategic leadership has internal focus rather than external focus, which helps the organization to relate with the environment. बोलो कहाँ आपको गड़बड़ लग रही है? नॉट करेक्ट आपको आइडेंटिफाई करना है, जो करेक्ट नहीं है।
बोलो। तो देखो एक एक डिस्कस करते हैं। मोटिवेट्स इंस्पायर एम्प्लॉयज पीपल, ये तो सही है पूरा। फिर ये भी सही है कि ट्रांसफॉर्मेशनल पे ध्यान देता है और लीडर्स इमर्ज होते हैं, ये भी सही है। और फिर है डील्स विद विजन, ये भी सही है, स्ट्रैटेजिक लीडरशिप है, विजन में डील करता है, बरोबर। तो क्लियर आंसर है डी। क्यों? क्योंकि यहाँ लिखा है इंटरनल फोकस, यहाँ आपको क्लिक होना चाहिए कि स्ट्रैटेजिक लीडरशिप एक्सटर्नल फोकस रखता है, इंटरनल फोकस कैसे रखेगा? और स्टेटमेंट अपने आप में भी देखो कॉन्ट्राडिक्टरी, अगर आप ध्यान से पढ़ो कि लिखा है इट हैज इंटरनल फोकस, और क्योंकि उनका इंटरनल फोकस है it helps the organisation to relate with the environment. Environment से आप कब रिलेट कर पाओगे? जब आपका एक्सटर्नल फोकस रहेगा, न कि इंटरनल फोकस। ठीक है, तो ये इनकरेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, 20 हो चुका है, आ जाइए 21, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। Which of the following perspective is not a part of balance score card? बोलो, चार पर्सपेक्टिव होते हैं आई थिंक, अगर मुझे भी याद आ जाए। एक है फाइनेंशियल पर्सपेक्टिव, एक है कस्टमर पर्सपेक्टिव, एक है लर्निंग एंड ग्रोथ पर्सपेक्टिव और एक है बिजनेस प्रोसेस पर्सपेक्टिव। ठीक है, ऐसे चार पर्सपेक्टिव होते हैं। देखो क्या है, फाइनेंशियल है, कस्टमर है, लर्निंग एंड ग्रोथ है, क्रेडिटर पर्सपेक्टिव। ऐसा कोई पर्सपेक्टिव है ही नहीं, और आपसे वही पूछा है not a part of balance score card. बोलो तो क्या आएगा? क्रेडिटर्स पर्सपेक्टिव, ऐसा कोई पर्सपेक्टिव है ही नहीं। आगे बढ़ते हैं। अब स्कोर कार्ड पे एक और क्वेश्चन है, अब भी के अब भी पढ़ लेते हैं, आपको आसान लगेगा। Question 26, question 26, question 26, which of the following is not true, not true for balance scorecard? The balance scorecard is divided into four main areas. सही है, four areas are not interrelated. ठीक है, ये मेरे हिसाब से गलत है, नॉट लिखा है, जबकि एक्चुअल में क्या है, यस दे आर इंटररिलेटेड, चारों के चारों एलिमेंट्स इंटररिलेटेड है। फिर है balance score card is used as a strategic planning and a management technique. Financial perspective, business process perspective, customer perspective and learning and growth perspective are four main areas. ठीक है, चारों नाम भी एकदम सही दिए, तो आपका क्लियर आंसर है four areas are not interrelated. ये गलत है क्योंकि आंसर सही क्या है, मतलब सही कंसेप्ट क्या है कि दे आर इंटररिलेटेड। तो ये दो क्वेश्चन बैलेंस स्कोर कार्ड पे आ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं सर, आ जाओ 23।
Which of the following techniques are generally used for exercising strategic leap control? ध्यान दो, लीप कंट्रोल पे पूछा है। अब इसके अंदर के पॉइंट्स पूछे, अब ये काफी कम बच्चों को याद होंगे, ये नहीं याद हो पाएँगे, मतलब आपको बहुत मल्टीपल रीडिंग्स लगेगी, सात आठ दस बार पढ़ोगे तब जाके थोड़ा सा आप डिफ्रेंशिएट कर पाओगे, क्योंकि I think तीन से चार स्ट्रेटेजिक चेंज के पॉइंट्स में सब पॉइंट्स आते हैं, मोमेंटम में भी आते हैं, लीप में भी आते हैं, इंप्लीमेंटेशन में भी आते हैं, बराबर तीन से चार में आते हैं। मैं बता देता हूं, आजा भाई क्या हो गया। हम्म, देखो ये मैं बोल रहा हूं, ये याद कर लो, मेरे साथ साथ चलो बोलते जाओ। तो मोमेंटम कंट्रोल में देखो तीन है, तीन अप्रोचेस हैं। पहला है responsibility centre, responsibility control centre, underlying success factor, generic strategies, याद करना पड़ेगा, ठीक है। तो मोमेंटम कंट्रोल में तीन ऐसे अप्रोचेस होते हैं। फिर है लीप कंट्रोल, जो अभी क्वेश्चन आया है, strategic issue management, field filed आया है वो फील्ड एनालिसिस है, और सिस्टम्स मॉडलिंग, तीन है इसमें भी, ठीक है। क्वेश्चन देखो आपको कैसे पूछा गया है, क्वेश्चन कैसे पूछा गया है। पहला है स्ट्रैटेजिक इशू मैनेजमेंट, दूसरा है strategic field analysis, both A and B, none of above. बोलो है तीन पॉइंट्स, पर आपको स्ट्रक्चर कैसा दिया है, बोथ ऑफ अबव वाला, ऑल ऑफ अबव वाला भी आ सकता है, तीनों पॉइंट्स दिए रहेंगे ऑल ऑफ अबव, तो थोड़ा आसान हो जाएगा। तो उन्होंने दो दिए हैं और बोथ का भी एक ऑप्शन दिया है, तो आंसर क्या आएगा, बोथ, ठीक है। तो ये है, ठीक है। I hope video pause करके अब भी के अभी पढ़ डालो, ठीक है। ये बहुत अच्छी बात है कि मैं रिकॉर्डेड वीडियोस डाल रहा हूँ, आप पॉज करके उसी वक्त पूरा कंसेप्ट उसी वक्त आप एक बार रिवाइज कर सकते हो, तो आपको और एक मतलब एक्स्ट्रा रिवीजन हो जाएगी, ठीक है। तो अभी के अभी बैठ के कंट्रोल टेक्निक्स और उसके अंदर के पॉइंट्स अभी के अभी पढ़ डालो, ठीक है। तो मोमेंटम में तीन आते हैं, control centre, responsibility centre, underlying success factor, generic strategy. Leap control में आता है issue management, field analysis, systems modelling. Implementation में भी देखो दो है, monitoring strategic thrust and milestone review, thrust and milestone review. तो इसमें भी both A and B type का क्वेश्चन बन सकता है इन द इंप्लीमेंटेशन कंट्रोल, ठीक है। चलिए, तो I hope आप पढ़ लोगे। आगे बढ़ते हैं। अब ये I think एक क्वेश्चन है, अच्छा हाँ ये सही है, बोलो name the three S which are described as hard S. बोलो, पहले ही मैंने बता दिए थे, strategy, system, structure, strategy, system, structure, strategy, system, structure. ढूंढो, पहला ही है strategy system structure, strategy system structure, ठीक है। शेयर्ड वैल्यू सॉफ्ट में आता है, स्टाइल सॉफ्ट में आता है, ये तो तीनों सॉफ्ट है, इसमें सिस्टम सिर्फ हार्ड है, बाकी दोनों सॉफ्ट है, ठीक है। तो एक ही है जिसमें तीनों हार्ड एस आते हैं, स्ट्रैटेजी सिस्टम स्ट्रक्चर। आगे बढ़ते हैं। अब ये एक क्वेश्चन है जो मेरे हिसाब से गलत है, ठीक है। Which S is not a part of McKinsey S seven S framework? बोलो, सात एस मैंने आपको बताए थे, स्ट्रेटजी सिस्टम स्ट्रक्चर, तीन हार्ड एस और फोर सॉफ्ट एस क्या है? Skill, style, staff and shared values. और अगर आप मॉड्यूल पढ़ोगे तो शेयर्ड वैल्यू का एक और नाम है सुपर ऑर्डिनेट गोल्स, ये शेयर्ड वैल्यू का ही दूसरा नाम है। तो अगर आप देखोगे तो चारों के चारों सेवन एस में आते हैं। शेयर्ड वैल्यू भी आता है यानी सुपर ऑर्डिनेट गोल्स, स्किल्स भी है, स्टाफ भी है, स्ट्रेटेजी भी है, चारों के चारों सेवन एस में आते हैं। तो एक्चुअली ये क्वेश्चन क्या आना चाहिए कि सॉफ्ट एस का पार्ट नहीं है, सॉफ्ट एस, क्योंकि इसमें तीन सॉफ्ट एस हैं और एक हार्ड एस है। हार्ड एस क्या है? स्ट्रेटेजी, बाकी तीनों देखो सॉफ्ट एस में आते हैं। तो क्वेश्चन क्या होना चाहिए कि कौन सा सॉफ्ट एस में नहीं आता, ठीक है, तो आंसर आएगा स्ट्रेटेजी। क्लियर है? ये मेरा सोचना है, मैं सब अपने हिसाब से बता रहा हूँ, सही है गलत है वो आप देखो, आपको क्या सही लगता है, आपको क्या फॉलो करना है, क्योंकि मार्केट में और भी टीचर्स हैं, हो सकता है वो अलग बोल रहे हों, ठीक है। तो मैं ऐसा इकलौता तो टीचर हूँ नहीं, तो आप देखो, मैंने बस अपना जस्टिफिकेशन दे दिया है, आपकी एग्जाम है, आपका करियर है, आप देखो आपको क्या करना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर लास्ट है, बोलो, ये भी काफी इजी है, सेम टॉपिक पे आए। Which of the following is not an example of strategic change that most of the company pursue? Same R R I. बोलो, री इंजीनियरिंग, रीस्ट्रक्चरिंग, इनोवेशन, लिक्विडेशन के जगह पे शटडाउन नाम दे दिया है, रिपीट हुआ है, ठीक है, ऑलमोस्ट रिपीट हुआ है, ठीक है, रिपीट है, लिक्विडेशन की जगह शटडाउन वर्ड दे दिया है। तो ये आपका most of the company pursue नहीं करती है, तीन ही है R R I, R R I. तो ये था आपका चैप्टर नंबर 15। आगे बढ़ते हैं, अब आता है चैप्टर 16, ठीक है, लास्ट चैप्टर, चैप्टर 16। आ जाइए, करें स्टार्ट। चलिए, number 1, TQM, total quality management was initially applied in, बोलो कंट्री पूछा है तो जापान में ये स्टार्ट हुआ था, TQM Japan. I think ये रिपीट भी हुआ है एक बार, यस रिपीट हुआ है। Question number 6, question number 6, where was total quality management first developed, ठीक है, तो ये भी आएगा आपका जापान। तो दो बार आ चुका है, दिसंबर 2020 और दिसंबर 19।
आगे बढ़ते हैं। फिर what is the six sigma risk return level, ये एक आपके टेबल में दिया है, आपके मॉड्यूल में एक टेबल है, डिस्टिंग्विश बिटवीन है actually of BPR and six sigma, BPR and six sigma. तो सिक्स सिग्मा में आपका रिस्क रिटर्न लेवल आता है medium high, medium risk high return, medium risk high return, ठीक है, ये लेवल है सिक्स सिग्मा का। और बीपीआर का भी उस टेबल में दिया हुआ है, तो बीपीआर का अभी भी पूछा हुआ नहीं है, तो अब इस टाइप का इस पे क्वेश्चन आ सकता है। तो उसमें I think है हाई लो, चेक करने दो, रुक जाओ, गलत तो नहीं है, yes, high low, high risk low return, ठीक है, ये हाई, uh, रिस्क रिटर्न, uh, लेवल है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है, लिख लो, यही क्वेश्चन बीपीआर के लिए आ सकता है, तो उसमें आंसर क्या आएगा, high low, high risk low return. आगे बढ़ते हैं, ये भी थोड़ा अजीबोगरीब क्वेश्चन है, मतलब मुश्किल है आपके लिए आइडेंटिफाई करना। Which category of benchmarking involves multi-site comparison of processes and performance? Multi-site comparison किसमें होता है? वो होता है जेनरिक स्ट्रेटजी। नाम में ही मीनिंग है जेनरिक। जेनरिक मतलब कोई एक स्पेसिफिक चीज आप कंपेयर नहीं कर रहे हो, जो जहाँ अच्छा लगे या जो कंपनी में अच्छी बात हो कंपेयर करने लायक, बेंचमार्किंग करने लायक, आप वहाँ कंपैरिजन करते हो, कोई ऐसा फिक्स्ड दायरा नहीं होता है, तो वही है मल्टी साइट कंपैरिजन, ठीक है। बाकी सब में देखो फिक्स होता है, इंटरनल ये वो सब में एक फिक्स्ड दायरा होता है। आगे बढ़ते हैं, principles of BPR approach do not include, do not include, बराबर, कौन सा बीपीआर का प्रिंसिपल नहीं है। नंबर 1, रीथिंकिंग बिजनेस प्रोसेसेस, बस इतना ही काफी है, रीथिंकिंग आता ही है उसमें। Striving for improvement in performance by radical rethinking, ये भी आता है, radical rethinking, redesigning the process, ये भी आता है। Checking that all internal customers act as per their own suppliers to identify the problems, और फिर है scrapping any process line over 2 years old and starting again from scratch. अब ये आपने कहीं भी नहीं पढ़ा होगा कि ऐसा कुछ पूरे आपके सिलेबस में ही नहीं है कि हर 2 साल में प्रोसेस लाइन को बंद कर दो और नए सिरे से स्टार्ट करो, ऐसा किसी का प्रिंसिपल नहीं है। कोई भी स्ट्रैटेजी या कोई भी कंसेप्ट जो आपने पढ़ा हुआ है कहीं भी ऐसा नहीं है, ठीक है। क्लियर आंसर है ये कि कोई भी लाइन को 2 साल में बंद कर दो और फिर से स्टार्ट करो, ऐसा किसी में भी प्रिंसिपल नहीं है। आगे बढ़ते हैं, improving quality through small incremental improvements, अब ये एक्चुअली वही है, आउट ऑफ मॉड्यूल।
आउट ऑफ मॉड्यूल, ठीक है। Improving quality through small incremental improvements is the characteristics of which type of quality management system? कौन से क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम का क्या बोलना है कि छोटे-छोटे इंक्रीमेंटल इंप्रूवमेंट्स करो। तो ऑप्शंस हैं just in time, just in time तो अलग ही था, सिक्स सिग्मा, ठीक है, six sigma, TQM and kaizen. बोलो तो आंसर है आपका कैजन। कैजन अब आपके वही सिलेबस में ज़्यादा दिया ही नहीं है, एक बस लाइन कहीं तो भी आती है और आपके मॉड्यूल में बस कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट करके दिया हुआ है कि कैजन की जो प्रिंसिपल है वो क्या कहती है, कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट। अब कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट से आप ये इंटरप्रिटेशन नहीं निकाल सकते, स्मॉल इंक्रीमेंटल इंप्रूवमेंट्स, इसका मतलब ये नहीं होता है, ठीक है। तो इसीलिए मॉड्यूल में मतलब दिया ही नहीं है ये सब, ठीक है। तो क्या बोलूं मैं, आउट ऑफ सिलेबस है। आगे बढ़ते हैं, सेवेंथ पे आ जाओ। Seventh, which of the following are की कंपोनेंट्स ऑफ TQM, ठीक है, ये इजी है थोड़ा। टीक्यूएम के की कंपोनेंट्स क्या है? पहला है इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी। इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी, अच्छा आपको पूछा है कि कौन सा की कंपोनेंट है, चार में से मतलब एक ही सही होगा, वो आपको आइडेंटिफाई करना है। तो इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी तो आती ही नहीं है, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी या ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है। दू-, दू-, दूसरा है देखो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी और सिर्फ लिखा है continual, group responsibility, staged improvement and knowledge, और फिर है involves everyone, continual improvement, use of data and knowledge. कौन सा ज्यादा अच्छा ऑप्शन है ये आपको चूज करना है, क्योंकि सेकंड बी और सी भी मतलब स्टेज के वजह से ये शायद गलत होगा कि कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट का आता है, कंटिन्यूअस स्टेज वाइज नहीं होता, और इसमें तो कुछ मिसिंग लग रहा है मेरे को, कंटिन्यूअल के आगे कुछ दिया ही नहीं है, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका एकदम परफेक्ट है, involves everyone, continual improvement, use of data and knowledge, ठीक है, डेटा ड्रिवन होता है वो, तो डेटा एंड नॉलेज भी जरूरी है। आगे बढ़ते हैं, फिर ये भी है, काफी बच्चों ने पढ़ा ही नहीं है, ठीक है, और मुझे भी लगता नहीं था इस पे क्वेश्चन आएगा, पर आ गया है और मैच द पेयर आया है। तो इसमें आप एक नाम याद रखो, इसमें सीक्वेंस याद रखो कि क्या था यार, आर सी पी एस जी, ठीक है, पाँच टोटल अलग-अलग ऐसे नाम हैं, reverse engineering, competitive engineering, process benchmarking, एस है स्ट्रेटेजिक और जी है जेनरिक, ठीक है, ऐसा है। तो ये असेंडिंग ऑर्डर में ईयर्स देखो आपको याद नहीं रखना है, आप याद कर भी नहीं पाओगे। अगर आपको असेंडिंग ऑर्डर से सीक्वेंस याद आ गया तो भी आप मैनेज कर सकते हो क्वेश्चन, ठीक है, मतलब ये पर्टिकुलर क्वेश्चन। तो R C P S G, ठीक है, ऐसा। तो आर सबसे पहले है, तो सबसे पहला ईयर कौन सा है वो आप देखो, बोलो सबसे पहला क्या है, 50 75, ठीक है, तो ये 3 आएगा। फिर है आर सी, सी यानी कॉम्पिटिटिव, तो ये सेकंड है, सेकंड बोलो कौन सा है ईयर्स में, ये आपका है, तो आएगा 2। फिर है पी यानी प्रोसेस, प्रोसेस आएगा थर्ड पे, थर्ड क्या है 82 86, और एस फोर्थ पे है, तो ये 88 प्लस आएगा। एस से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हो। बोलो तो क्या ऑप्शन है, 3142, 3142, 3142, 3142, ठीक है, 3142, R C P S G, R C P S G, R C P S G, ठीक है, लिख लो। आगे बढ़ते हैं, ये भी फुल फॉर्म पे क्वेश्चन है, काफी आसान है। बोलो in six sigma D M A I C stands for, बोलो D M A I C, D for define, M for measure, D M A I C, A for मेरे को याद नहीं आ रहा क्या था भाई, analyse, improve and control, define, measure, analyse, improve, control. बोलते जाओ साथ साथ में आंखें बंद करके, define, measure, analyse, improve, control. बोलो define, measure, analyse, improve, control. Click करो, टिक करो, ठीक है। तो ये है DMAIC। अब इस पे एक और क्वेश्चन आया है, बहुत ही इजी क्वेश्चन आया है, क्वेश्चन नंबर 17, 1717, बहुत इजी है। बोलो in DMAIC with reference to six sigma D stands for, DMAIC में D stands for define. अब यही क्वेश्चन एम के लिए भी आ सकता है, ए के लिए भी आ सकता है, आई के लिए भी आ सकता है, सी के लिए भी आ सकता है। तो इसी पैटर्न में मैं 4 क्वेश्चन और आपको बना के दे सकता हूं और आप खुश हो जाओगे कि सर ने 4 क्वेश्चन और दे दिए, तो खुश हो जाइए, ठीक है। यहां बस मैं बदलते जाऊंगा, डी के जगह एम, ए, आई, सी, ठीक है, तो क्वेश्चन बन जाएगा आपका। आगे बढ़ते हैं, आ जाओ क्वेश्चन नंबर 10, ये भी आउट ऑफ सिलेबस है, आउट ऑफ मॉड्यूल, मतलब आपने सुना भी नहीं होगा, ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया है दिसंबर 2020 में, ठीक है, आउट ऑफ मॉड्यूल है। In TQM which of the following is not classified as cost of non conformance, कि अगर आप जो आपका स्टैंडर्ड है या जो आपका एक, अ, ये है रिक्वायर्ड तरीका है, अगर वो आप फॉलो नहीं कर रहे हो, मतलब आपका जो क्वालिटी का बेंचमार्क है या क्वालिटी का लेवल है या जो क्वालिटी आपने प्रॉमिस की है, अगर आप वो फुलफिल नहीं कर पा रहे हो, तो उसके वजह से जो आपका नुकसान होगा वो होता है कॉस्ट ऑफ नॉन कन्फॉर्मेंस। मतलब आप कंफर्म नहीं कर रहे हो क्वालिटी स्टैंडर्ड्स पे कि आपका क्वालिटी स्टैंडर्ड कुछ और है, आपने प्रिंट कुछ और किया है, पर आपकी प्रोडक्ट की क्वालिटी वैसी नहीं है, इसके वजह से जो आपका नुकसान होता है उसको कहते हैं कॉस्ट ऑफ नॉन कन्फॉर्मेंस। तो इसमें नॉर्मली क्या क्या आता है कि अगर गलत क्वांटिटी या गलत क्वालिटी का प्रोडक्ट चले जाए तो क्या होता है, एक तो आपको उसको सुधारना पड़ता है, रीवर्क, तो रीवर्क कॉस्ट आती है, या तो कस्टमर हाथ से निकल जाता है तो आपका प्रॉफिट का लॉस हो जाएगा। दूसरा होता है कि आपको, अ, वारंटी अगर आपने दी होगी तो वारंटी में आपको वो बदल के देना पड़ेगा, तो ये सब नुकसान होता है, ठीक है। तो आपको पूछा है कौन सा कॉस्ट ऑफ नॉन कन्फॉर्मेंस नहीं है। पहला है देखो testing equipment, reworking, warranty claims, product design. बोलो तो क्या है, ऑप्शन आएगा टेस्टिंग इक्विपमेंट। टेस्टिंग इक्विपमेंट का कॉस्ट ऑफ नॉन कन्फॉर्मेंस से कोई लेना देना नहीं है। आपका क्वालिटी कंफर्म हो न हो, इक्विपमेंट तो आप टेस्ट करोगे ही ना, उसका पर्पस ही अलग है, उसका पर्पस ही अलग है, ठीक है। वो वैसे भी टेस्ट किया ही जाता है क्योंकि आपकी क्वालिटी कंफर्म नहीं हो रही इसीलिए आप टेस्ट कर रहे हो, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। बाकी सब देखो है, reworking, warranty claims, product design, ये सब का जो खर्चा है that is cost of non conformance, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो ये आउट ऑफ सिलेबस आपका क्वेश्चन है। फिर है six sigma management has several levels of certifications, it does not include. कौन सा सिक्स सिग्मा का लेवल नहीं है? पहले मुझे बता दो क्या क्या लेवल्स होते हैं। एक है आपका चैंपियन, फिर है yellow belt, green belt, black belt और मास्टर ब्लैक बेल्ट। तो बोलो, पहला है येलो है, ग्रीन है, चैंपियन भी है, वाइट बेल्ट होता ही नहीं है, ठीक है। वाइट बेल्ट ऐसा कोई बेल्ट ही नहीं है। और ये सब नाम कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? मार्शल आर्ट्स, ठीक है, ये भी क्वेश्चन आता है। आगे बढ़ते हैं। BPR, business process reengineering, mainly involves number one radical improvement होता ही है, फाइन ट्यूनिंग नहीं भाई, थोड़ा सा ऐसे कोई फिनिशिंग टच नहीं देते हैं इसमें, रेडिकल रीथिंकिंग, रेडिकल रीडिजाइन ऐसा होता है। स्लाइट रिडक्शन इन कॉस्ट नहीं sir, recruitment of business process engineers, ठीक है, तो क्लियर आपका है रेडिकल इंप्रूवमेंट। बीपीआर में हम क्या करते हैं, रेडिकल इंप्रूवमेंट का हमारा टारगेट होता है बाय रेडिकल रीडिजाइनिंग, रीथिंकिंग, ठीक है। ये भी काफी टफ है, काफी टफ है। क्या है मैं आपको बता देता हूं।
ठीक है, इस टॉपिक पे वो factors for successful implementation of BPR, तो ये पाँच आपको याद करने हैं। ठीक है, change in management, management competencies, मतलब इन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कि आपका बीपीआर सक्सेसफुल होगा या नहीं होगा। ठीक है, चेंज इन मैनेजमेंट, मैनेजमेंट कितना आप चेंज कर पाओगे, आपका काम करने का तरीका कितना आप चेंज कर सकते हो, मैनेजमेंट की कॉम्पिटेंसीज कैसी है, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर कितना फ्लेक्सिबल है, बीपीआर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट आपका कैसा है और IT सब स्ट्रक्चर्स कैसे हैं, इन पाँच पे डिपेंड करता है। तो क्वेश्चन देखो आपको क्या पूछा है, आ जाओ। तो आपको कौन सा फैक्टर नहीं है वो आइडेंटिफाई करना है। पहला है change in management, management competencies, organisational structure, तीनों पहले के हैं, business process network, network process, ऐसा कुछ फैक्टर नहीं है। ठीक है, ऑड मैन आउट आपको निकालना है। तो टोटल पाँच पॉइंट्स हैं। ठीक है, साथ साथ में बोलो, change in management, management competencies, फिर क्या था, बीपीआर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट और IT सबस्ट्रक्चर्स, और एक कुछ तो था, पता नहीं कहाँ गया, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर। ठीक है, ऐसे पाँच फैक्टर्स हैं for successful implementation of BPR. आगे बढ़ते हैं, बोलो question 14, with reference to benchmarking select the correct statement out of the following. Correct statement आपको बताना है। Finding and implementing the best practices, traditional controlling is also known as benchmarking, focus of benchmarking is to identify and eliminate non value adding activities, ये तो बीपीआर का पॉइंट है। Benchmarking deals only with medium size organisation, ऐसा भी कुछ नहीं है। क्लियर क्लियर है ए, क्योंकि ये उसका मतलब ही है, benchmarking means finding and implementing the best practices, ये डेफिनेशन में ही है, पहले पहले पैराग्राफ में ही है। ठीक है, finding and implementing best practices is called as benchmarking. अब ये भी थोड़ा सा आई थिंक केस स्टडी वाला क्वेश्चन है। ठीक है, तो देखो तीन चार क्वेश्चन है भाई केस स्टडी से related. Which of the practice started by Ford Motor with slogan quality of job one, quality is job one. तो क्वालिटी इज जॉब वन ये कौन सी प्रैक्टिस स्टार्ट की थी फोर्ड मोटर ने? तो ये है टीक्यूएम। टीक्यूएम ये स्लोगन से स्टार्ट किया था फोर्ड मोटर ने। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर है in which Six Sigma an individual should have a basic understanding. Punch word है बेसिक अंडरस्टैंडिंग। ठीक है, basic understanding, basic understanding of Six Sigma statistical tools and DMAIC methodology. तो ये आपका आता है Yellow belt. Yellow belt आपको अगर पढ़ा होगा आपने तो उसमें पढ़ा होगा कि येलो बेल्ट कौन है, जिसने ग्रीन बेल्ट की एग्जाम पास की है पर उसने कोई सिक्स सिग्मा प्रोजेक्ट नहीं किया है और उसके पास बेसिक अंडरस्टैंडिंग है इन सब की, वर्किंग नॉलेज नहीं है, एक्सपर्ट नॉलेज या हैंड्स ऑन काम करने का एक्सपीरियंस नहीं है, सिर्फ बेसिक अंडरस्टैंडिंग है। तो आपका पंचवर्ड यहाँ पे क्या है? Basic understanding. आगे बढ़ते हैं, बोलो, ये भी बहुत सिंपल है। Primary objective of BPR is, तो ये आपने पढ़ा होगा, दो ऐसे इसके फायदे होते हैं, eliminate redundancy, eliminate enterprise cost, ये दोनों बेनिफिट्स होते हैं, ठीक है, बोथ ए एंड बी। मतलब काफी ऊपर ऊपर का क्वेश्चन है ये, I hope पढ़ा होगा आपने। Eliminate redundancies and eliminate enterprise cost, ये दो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं बीपीआर के। फिर है the three main properties of blockchain are, ये भी ऊपर ऊपर का पॉइंट है। Three main properties of blockchain क्या है बोलो? डिसेंट्रलाइजेशन, इम्यूटेबिलिटी और एक है भूल गया मैं, ट्रांसपेरेंसी, ठीक है, डिसेंट्रलाइजेशन, ट्रांसपेरेंसी एंड इम्यूटेबिलिटी, ठीक है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। बोलो सर, फिर से वो दिया है, रिपीट हुआ है, देखो DMAIC stands for, बोलो, define, measure, analyse, improve, control, repeat हुआ है, ठीक है, DMAIC, define, measure, analyse, improve, control. आगे बढ़ते हैं, the simple objective of TQM is, बोलो टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट का सिंपल ऑब्जेक्टिव क्या है? Production aim to manufacture quality products, production aim to arrest zero defectives, do the quality plan strict with, stick होगा वो, stick with the quality time frame, re examine the quality achievement, do the right things, right the first time and every time, ठीक है, ये उनकी फिलोसॉफी है। सिंपल लिखा है, सिंपल ऑब्जेक्टिव यही है कि सही काम करो, पहली बार करो और हर बार सही ही करो, गलती मतलब करो ही नहीं, ऐसा उनका फिलोसॉफी है। और ये लाइन दी हुई है मॉड्यूल में, ठीक है, do the right things, right the first time and every time. फिर ये एकदम आउट ऑफ बॉक्स क्वेश्चन आ गया था, ठीक है, एक इकलौता क्वेश्चन है जो फुल फॉर्म पे आया हुआ है, मतलब DMAIC आया है पर DMAIC काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ऐसा ये इस टाइप का फुल फॉर्म एक्सपेक्ट नहीं था। ASQC, ठीक है, तो ये है American society of quality control, तो ये थोड़ा ऑर्गेनाइजेशन बेस्ड, अ, पूछ लिया है, तो ये थोड़ा अजीब है। आगे बढ़ते हैं, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। X company limited wants to achieve six sigma status in their manufacturing setup, and to achieve this the company must reduce the manufacturing defects to a level of not more than, क्या डिफेक्ट लेवल चलता है, पहले क्या क्वालिटी लेवल चलता है, 99.999 तीन बार 66%, इतना डिफेक्ट फ्री प्रोडक्ट आपका होना चाहिए। तो अगर इसको आप मैथमेटिक्स में करोगे तो ये आता है 3.4 डिफेक्ट्स पर मिलियन। पर मिलियन सिर्फ 3.4 डिफेक्ट्स अलाउड है सिक्स सिग्मा लेवल पे, ठीक है। तो लिख लो, इस पे भी क्वेश्चन आया नहीं है, आ सकता है। नाइन नाइनटी नाइन पॉइंट कितनी बार नाइन है, नाइन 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 तीन बार, 99.99966। आगे बढ़ते हैं। फिर है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, which of the following is not a type of benchmarking. कौन सा टाइप का बेंचमार्किंग नहीं है। पहले तो तीन आपको पता होना चाहिए कि क्या होते हैं, ठीक है। तो I think, uh, performance वही क्या क्या है, एक मिनट ऑप्शन पढ़ लेते हैं। स्ट्रैटेजिक, परफॉर्मेंस, प्रोसेस, क्वालिटी, ठीक है। तो क्वालिटी नाम का बेंचमार्किंग है ही नहीं, पढ़ लो देख के, ठीक है। एसपीपी, स्ट्रैटेजिक, परफॉर्मेंस, प्रोसेस, ये तीन टाइप्स हैं। और फिर आते हैं approaches, internal, external, generic, functional, ये सब, ठीक है। तो अप्रोच पे क्वेश्चन नहीं है, ये टाइप पे है। टाइप तीन ही होते हैं, क्वालिटी बेंचमार्क कोई टाइप है ही नहीं। बोलो, अब पूछा है प्रोसेस, सीक्वेंस ऑफ बेंचमार्किंग बताओ, बोलो सीक्वेंस ऑफ बेंचमार्किंग व्हील, ठीक है। बोलो, तो ये आता है आपका 6 व्हील आते हैं, plan, find, collect, analyse, improve, ठीक है। पहला आता है प्लान, और किसी में भी देखो प्लान है ही नहीं, मतलब बहुत आसान क्वेश्चन है, अगर आपको हल्का भी पता होगा तो। पहला पॉइंट आता है प्लान, और किसी में भी प्लान है ही नहीं, ठीक है। तो plan, find, collect, analyse, improve, plan, find, collect, analyse, improve, ठीक है। तो ये था सर आपका चैप्टर 16। I hope थोड़ा माइंड आपका क्लियर हो गया है कि यस, एक आध दो आउट ऑफ सिलेबस आते हैं, एक आध दो में आप बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे। इसीलिए मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि 40 में से 35 मार्क्स तक ही आप टारगेट रखो, आप एक्चुअल में शायद अचीव कर भी पाओ। अगर आप ज़्यादा टारगेट रखोगे तो आप डीमोटिवेट हो जाओगे और बिलीव मी आप 30 भी नहीं ले पाओगे, 30 भी नहीं ले पाओगे, उससे भी नीचे चले जाओगे, डीमोटिवेट हो जाओगे, ठीक है। तो डिसेंट टारगेट रखो 32 से लेके 35, I think it's very decent, और ये मैक्सिमम है जितना आप बिना बहुत ज़्यादा टेंशन लिए, बिना निगेटिव में जाए आप अचीव कर सकते हो, ठीक है। 3-4 क्वेश्चन ऑफ बीट आते ही हैं सर, आप कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है, ना मैं कुछ कर सकता हूं, ठीक है। चलिए, तो ये था आपका FMSM का पूरा MCQ series, 400 MCQs.
हमने कवर कर लिए हैं सर इन 12 से 13 दिनों में, और आई होप आपने सारे वीडियोस देखे हैं और सारे वीडियोस लाइक किए होंगे, और शेयर ज़रूर करना अपने सेल्फ स्टडी के स्टूडेंट्स के साथ, अपने सेल्फ स्टडी फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। थैंक यू सो मच। और कमेंट बॉक्स में फीडबैक ज़रूर देना कि आपको कैसी लगी ये एमसीक्यू की series. Thank you so much.